नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे M R Sonya business log channel में। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा लीजिए। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ दस ऐसे व्यवसाय जो खेती से जुड़े हुए हैं और आप कम से कम ज़मीन में ये बिजनेस कर सकते हो और ये व्यवसाय बहुत प्रॉफिटेबल भी है और कम इन्वेस्टमेंट वाले भी। आप कम लागत करके लाखों रुपए कमा सकते हो। तो दोस्तों, हमारा पहला business आइडिया है मशरूम farming. मशरूम की खेती आप ये कमरे से भी कर सकते हो। कमरे का साइज 10 बाय 10 से जितना बड़ा हो सके। साथ ही इस कमरे में हवा और प्रकाश आने की व्यवस्था होनी चाहिए, जिससे कि कमरे का तापमान को नियंत्रित किया जा सके। इसमें लगभग 50 से साठ हजार रुपये का लागत आ सकता है। मशरूम की खेती करके आप महीने के दो से तीन लाख तक कमाई आप आसानी से ले सकते हो। मशरूम की खेती आप अधिक जानकारी लेना चाहते हो तो यूट्यूब और गूगल पर सर्च कर सकते हो। दूसरा बिजनेस है मुर्गी पालन। मुर्गी पालन मुख्य दो प्रकार से होता है, ब्रॉयलर और देसी। लेकिन ब्रॉयलर के तुलना में देसी मुर्गी पालन में रख रखाव और बीमारियों की शिकायत भी कम होती है। आपको जिस मुर्गी पालन में इंटरेस्ट है, आप आपकी एरिया की किसी भी पोल्ट्री फार्म पर जानकारी ले सकते हो, क्योंकि अलग-अलग एरिया में मुर्गी के अलग-अलग नस्ल का पालन होता है, जो कि उस एरिया के अनुकूल होता है। यदि आपको मुर्गी पालन प्रशिक्षण लेना है, आप यूट्यूब पर भी ले सकते हो। और आप देसी मुर्गी फ्री रेंज farming करनी है तो आप ये वीडियो देख सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए आई बटन पर क्लिक करें। मुर्गी पालन में खर्च की बात करें तो एक देसी मुर्गी के लिए आधा स्क्वायर फुट की ज़रूरत होती है और इसका चूजा 20 से 25 रुपए तक मिल जाता है। मुर्गी के फीड की बात करें तो एक दिन में 20 से 30 ग्राम फीड खाती है और चूजा 5 से 10 ग्राम तक फीड खाता है। मुर्गी का वजन एक से दो किलो बढ़ने में चार महीने तक का समय लगता है। देसी मुर्गी को ब्रॉयलर की तुलना में दो गुना ज़्यादा टाइम लगता है। ब्रॉयलर मुर्गी एक महीने में एक से डेढ़ केजी हो जाती है। देसी मुर्गी को आप ब्रॉयलर से तीन गुना अधिक सेलिंग रेट में सेल कर सकते हैं। देसी मुर्गी की उन्नत नस्लें हैं Sonali, F F G, D P cross, Kaveri, Vanraj इत्यादि। तीसरा business आइडिया है मधुमक्खी पालन। इस बिजनेस को आप 50 बॉक्स लेकर शुरू कर सकते हो।
एक बॉक्स का खर्चा तीन सौ सौ पाँच सौ तक आता है, या फिर आप कारपेंटर से भी आपके हिसाब से बनवा सकते हो। इस प्रकार करीब आप एक लाख की लागत में ये बिजनेस शुरू कर सकते हैं। आपकी प्रति बॉक्स 40 किलो शहद उत्पादन से 2000 किलो शहद प्राप्त करेंगे, जिसकी कीमत आप तीन से साढ़े तीन सौ प्रति किलो के हिसाब से बेचकर आप महीने के साठ से सत्तर हजार तक कमा सकते हो। चौथा बिजनेस आइडिया है बकरी पालन। 25 से 30 प्रतिशत तक बकरी पालन में अनुदान दिया जाता है। एक बकरी के लिए 12 स्क्वायर फुट की जगह लगती है और बच्चे के लिए 8 स्क्वायर फुट जगह लगती है। दूध या मांस उत्पादन के आधार पर बकरी की नस्ल का पालन करना चाहिए। साथ ही अलग अलग एरिया में अलग अलग नस्ल अनुकूल होते हैं। बकरी पौधे की हरी पत्ती, ताज़ा घास, जड़ी बूटी को खाना पसंद करती है। साथ ही से बारह महीने में ये तैयार हो जाती है। बकरी की दुधारू नस्लें है सूरती, जमुनापरी, बर्बरी इत्यादि। और मांस उत्पादन वाली नस्लें मारवाड़ी, उस्मानाबादी, सिरोही, अफ्रीकन, बोरगोट इत्यादि। आप बकरी पालन करके महीने के लाखों रुपए कमा सकते हो। पांचवा बिजनेस है मछली पालन। सरकार ने मछली पालन को केसीसी में शामिल कर दिया है, जिसमें पचहत्तर प्रतिशत तक आपको लोन मिल सकता है। साथ में कुछ सब्सिडी भी दी जाती है। मछली पालन में सालाना खर्च 25 से तीस हजार तक आता है, जबकि प्रॉफिट डेढ़ लाख से दो लाख तक ले सकते हैं। दो सौ रुपये से तीन सौ रुपये प्रति किलो तक मछली बिक जाती है। मछली की उन्नत किस्में हैं रोहू, कटला, भाकू, सिल्वर, नैना इत्यादि। जिले के मछली पालन विभाग से मछली पालन प्रशिक्षण आप ले सकते हैं। छठवां बिजनेस आइडिया है डेयरी फार्मिंग। इस बिजनेस के लिए आपको दुधारू गाय या भैंस की ज़रूरत होती है, जो कम से कम 10 लीटर दूध देना चाहिए। गाय या भैंस आपके हिसाब से आप खरीद सकते हैं। 20 से तीस हजार प्रति गाय या भैंस नस्ल के हिसाब से इसका रेट होता है। डेयरी बिजनेस के लिए अपने बिजनेस का रजिस्ट्रेशन करने की आवश्यकता रहती है। इस बिजनेस की शुरुआत आप पांच गाय या भैंस लेकर कर सकते हैं, जो कि अपने खुद के जमीन पर शेड बनाकर एक से सवा लाख रुपए की लागत से बिजनेस शुरू कर सकते हैं। और प्रॉफिट की बात की जाए तो तीस रुपया लीटर दूध के बिक्री के हिसाब से पचास लीटर दूध का पंद्रह सौ रुपये आप दिन का कमा सकते हो। वह बिजनेस है वर्मी कंपोस्ट, मतलब केचुआ खाद को ही वर्मी कंपोस्ट कहा जाता है, जिससे सड़ी हुई गोबर से केचुआ की मदद से।
खाद बनाने वाली प्रोसेस की तहत से इसे तैयार किया जाता है। इसे तैयार करने के लिए सात दिन पुराना गोबर को डेढ़ से दो फीट गड्ढे में सड़ा कर तैयार किया जाता है। जैविक खाद में सबसे उत्तम खाद को वर्मी कंपोस्ट की गिनती होती है। यदि आपके पास खुद की एक एकड़ भी ज़मीन है तो भी आप इसे बिजनेस को मात्र दस हज़ार रुपये की लागत से शुरू कर सकते हैं और वर्मी कंपोस्ट का हर किसान को ज़रूरत रहता है। साथ ही ऑर्गेनिक खेती, फलों की बागवानी करने वालों को आप सेल करके अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। आठवां बिजनेस आइडिया है प्लांट नर्सरी का बिजनेस। प्लांट नर्सरी बिजनेस के लिए ज़मीन और पानी की व्यवस्था होनी चाहिए और ये ज़मीन यदि रोड के किनारे है तो आप इस बिजनेस में अच्छी अर्निंग ले सकते हैं। यह एक ऐसा बिजनेस है जो पाँच हज़ार रुपये मात्र लागत से शुरू कर सकते हैं। इस बिजनेस में फ्लावर, फ्रूट और औषधि पौधों की उन्नत किस्मों की farming बीज या पेड़ के माध्यम से पौधा तैयार किया जाता है। यह बिजनेस करके आप महीने के तीस से चालीस हजार रुपये आराम से कमा सकते हो। नौवां बिजनेस आइडिया है तुलसी की खेती। तुलसी एक ऐसा औषधीय पौधा है जिसकी पत्ती, तना, फूल सभी उपयोग में आते हैं। यदि आपके पास कम जमीन है तो भी आप तुलसी की खेती से अच्छा इनकम ले सकते हैं। तुलसी की खेती बीज के द्वारा की जाती है, जो कि तुलसी की खेती करने वाले फार्मर या फिर इसके अलावा कृषि बीज भंडार से भी आप इसका बीज ले सकते हैं। प्रति एकड़ खर्चा लगभग पंद्रह हजार रुपये के आसपास आता है, जो कि बीस से पच्चीस टन प्रति हेक्टेयर के हिसाब से ढाई से तीन लाख रुपए प्रति हेक्टेयर आप प्रॉफिट ले सकते हैं। तुलसी की खेती में सबसे खास बात यह है कि तुलसी की खेती मात्र तीन माह में तैयार हो जाती है। दसवां बिजनेस है एलोवेरा की खेती। प्रति एकड़ पचास हजार की लागत से दो से तीन लाख रुपए की कमाई की जा सकती है, जो कि बीस से पच्चीस हजार पौधे आप एक एकड़ से उगा सकते हैं। लगभग नौ से ग्यारह महीने में पहली फसल तैयार हो जाती है। दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये कृषि से जुड़े दस बिजनेस आपको पसंद आए होंगे। तो दोस्तों, जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। ऐसे ही नए बिजनेस अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। धन्यवाद।